दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए Bihar के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप Bihar के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, परिवहन विभाग का बड़ा फैसला, अब एक ही नंबर 102 पर उपलब्ध होगी सरकारी और प्राइवेट एम्बुलेंस। जी हां, राज्य के सरकारी व प्राइवेट एम्बुलेंस अब एक ही टेलीफोन नंबर 102 पर उपलब्ध होगी। कॉल करने पर सरकारी हो या गैर सरकारी एम्बुलेंस पीड़ितों को सहायता पहुंचाने के लिए घटनास्थल पर आएगी। सड़क दुर्घटना में हताहतों की संख्या को कम करने के लिए परिवहन विभाग ने ऐसा करने का निर्णय लिया है। परिवहन विभाग के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग ने इस दिशा में कार्रवाई शुरू कर दी है। प्रधानमंत्री आवास योजना का बुरा हाल, सत्तर करोड़ लेने के बाद भी नहीं बनाए घर, अब करनी होगी राशि वापस। जी हां, भागलपुर जिले में प्रधानमंत्री आवास योजना का बुरा हाल है। पाँच साल में भी लाभुकों ने आवास पूरा नहीं किया है, जबकि वर्तमान वित्तीय वर्ष के आवास का भी लक्ष्य मिलने वाला है। जिले में अभी भी सोलह हजार से अधिक आवास अपूर्ण है, जबकि लाभुकों को सत्तर करोड़ से अधिक राशि भुगतान कर दी गई है। आवास को पूरा कराना प्रशासन के लिए चुनौती बना हुआ है। इंदिरा आवास योजना की जगह पर प्रधानमंत्री आवास योजना शुरू की गई। इस योजना के तहत तीन किस्तों में लाभुकों को एक लाख बीस हजार रुपये देने का प्रावधान है। इसके अलावा शौचालय और मनरेगा के तहत नब्बे दिनों की मजदूरी का भुगतान भी करना है। प्रत्येक किस्त में चालीस हजार रुपये का भुगतान सीधे लाभुकों के खाते में किया जाता है। दो हजार सोलह सत्रह से दो हजार बीस इक्कीस के बीच प्रथम किस्त लेने के बाद सोलह हजार छह सौ तिहत्तर लाभुकों ने आवास नहीं बनाए हैं। इसमें पाँच हजार से अधिक लाभुकों ने दूसरी किस्त राशि ले चुके हैं। तमाम निर्देश के बावजूद आवास पूर्ण नहीं हो पा रहा है। बताया जा रहा है कि बहुत से लाभुकों ने राशि दूसरे कामों में खर्च कर दी है, तो कुछ राशि लेने के बाद कमाने बाहर चले गए हैं। आपको बता दें कि सभी लाभुकों के घर में जाकर आवासों की स्थिति की जानकारी ली जा रही है। जिला स्तर पर योजना की नियमित रूप से समीक्षा की जा रही है। उम्मीद है कि जल्द ही आवास पूर्ण कर लिया जाएगा। आवास नहीं बनाने पर राशि की वसूली की जाएगी। बड़ी खबर, सीबीएसई स्कूलों को ग्यारहवीं में बिना टेस्ट देना होगा एडमिशन। जी हां, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के सभी स्कूलों को उन छात्रों का ग्यारहवीं में सीधा नामांकन लेना होगा जिन्होंने उसी स्कूल से दसवीं पास किया है। स्कूल द्वारा छात्रों का ना तो लिखित परीक्षा ली जाएगी और ना ही नामांकन लेने से मना किया जाएगा। छात्र के अंक के अनुसार स्कूलों को नामांकन लेना है। इसको लेकर सीबीएसई ने स्कूलों को निर्देश भेजा है। बोर्ड के निर्देश की माने तो ग्यारहवीं में स्कूल अपने छात्रों को ही मना नहीं कर सकते हैं, उन्हें नामांकन लेना होगा।
बड़ी खबर, बारह हजार किसानों को सरकार सिखाएगी मछली पालन की नई तकनीक, खर्च होंगे इतने करोड़ रुपए। जी हाँ, मछली पालन की नई नई तकनीक से राज्य के मत्स्य किसान रूबरू होंगे। इसके लिए राज्य सरकार उन्हें विभिन्न जिलों में मछली पालन के क्षेत्र में हो रहे अच्छे व सफल प्रयोग को दिखाएगी। सरकार अपने खर्च से किसानों को बताएगी कि वे कैसे नई नई तकनीकों से मछली पालन कर कैसे अपनी आय बढ़ा सकते हैं। इस योजना का मकसद राज्य में मछली उत्पादन और किसानों की आमदनी को बढ़ाना है। राज्य के 12,000 किसानों का राज्य के अंदर भ्रमण कराया जाएगा। तीस तीस किसानों की अलग अलग 400 टीम बनाकर उन्हें विभिन्न जगहों पर ले जाया जाएगा। patna के निन्यानवे हजार से ज्यादा लोगों को बाढ़ राहत के तौर पर मिलेंगे इतने रुपए। जी हां, patna जिले के 20 प्रखंडों में निन्यानवे हजार से अधिक लोग ऐसे हैं जिन्हें बाढ़ राहत की राशि प्रदान की जाएगी। ऐसे लोगों का डाटा अपलोडिंग का काम पूरा कर लिया गया है। जिले में कुल निन्यानवे हजार छः सौ सात लाभुकों का डाटा अपलोडिंग हो चुका है। इस कार्य की मॉनिटरिंग अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा की जा रही है। आपको बता दें कि इसके तहत संभावित बाढ़ प्रभावित क्षेत्र के लाभुकों के नाम के साथ आधार के टैगिंग कर सूची को अद्यतन करने की कार्रवाई की जा रही है, जिससे कि सही लाभुकों को बाढ़ राहत की राशि प्रति परिवार छह हजार समय पर उपलब्ध कराई जा सके। बड़ी खबर, ग्यारहवीं में एडमिशन के लिए अब तीन तक भरे ऑनलाइन फॉर्म। जी हाँ, राज्य के प्लस टू और कॉलेजों में ग्यारहवीं में एडमिशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने O F S S S software के माध्यम से इंटर में केंद्रीय व राज्य बोर्ड द्वारा आयोजित मैट्रिक परीक्षा में सफल स्टूडेंट को 19 से 28 जून तक ऑनलाइन आवेदन भरने की तिथि को 29 जून से 3 जुलाई तक बढ़ाया गया है। स्टूडेंट वेबसाइट W W dot O F S S S Bihar dot in पर आवेदन फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं। बड़ी खबर, पंचायत चुनाव 10 चरणों में कराए जाएंगे, तैयारी पूरी। जी हां, राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव की तैयारी पूरी कर ली है। आयोग ने इस चुनाव को लेकर ईवीएम के मूवमेंट का प्लान तैयार कर लिया है। अधिक संभावना है कि पंचायत चुनाव 10 चरणों में कराए जाएंगे। चुनाव का कार्यक्रम इस तरह से तैयार किया जा रहा है कि ईवीएम के एक सेट का उपयोग पाँच चरणों में किया जाएगा। एक सेट ईवीएम का अगले चरण के मतदान में उपयोग के बीच करीब तेरह से पंद्रह दिनों का वक्त दिया जाएगा। राज्य में पंचायत चुनाव के लिए करीब एक लाख चौदह हजार बूथों पर वोट डाले जाएंगे। Bihar में दूसरी इंटर स्तरीय और तीसरी ग्रेजुएट परीक्षा का विज्ञापन अगले हफ्ते में होगा जारी। दो स्तरों की होगी परीक्षा। जी हां, द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा और तृतीय ग्रेजुएट स्तरीय परीक्षा के लिए बीएसएससी अगले सप्ताह विज्ञापन जारी करेगा। इन दोनों परीक्षाओं के माध्यम से लगभग चार हजार पदों पर नियुक्ति होगी। इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए अब तक लगभग एक दर्जन विभागों से इंटर स्तरीय सहायक लिपिक, आशु लिपिक, निम्न वर्गीय लिपिक, सहायक राजभाषा निदेशक के छब्बीस पदों पर नियुक्ति के लिए रिक्तियां आई है। वहीं आयोग की सूत्रों की माने तो तृतीय ग्रेजुएट परीक्षा के लिए लगभग डेढ़ हजार तक रिक्तियां आने की संभावना है। हालांकि इनमें से अब तक लगभग आधी ही आयोग को प्राप्त हो गई है। बड़ी खबर, patna जंक्शन पर शुरू हुई ट्रेवल डेस्क, 24 घंटे किसी भी कोने में ले जा सकते हैं गाड़ी। जी हाँ, patna जंक्शन पर रविवार को ट्रेवल डेस्क की शुरुआत की गई। यहां से यात्री 24 घंटे गाड़ी बुक करा सकेंगे। इसका नंबर सभी प्रमुख ट्रेनों की बोगियों में लिखा रहेगा। कोई भी यात्री ट्रेन से ही अपने मोबाइल से इस डेस्क को फ़ोन कर अपने घर जाने के लिए टैक्सी की बुकिंग कर सकते हैं। यहाँ से बुक होने वाले सारे वाहनों में जीपीएस लगा होगा तथा ये पूरी तरह वातानुकूलित होंगे। इस कारण अकेले महिला को भी अपने घर जाने में कोई परेशानी नहीं होगी। यहाँ से शहर के किसी भी मोहल्ले में जाने का अधिकतम किराया पाँच सौ रुपये तथा न्यूनतम किराया डेढ़ सौ रुपये होगा। इसके अलावा बाहर से आने वाले व्यापारियों अथवा किसी कंपनी के प्रतिनिधियों के लिए भी बेहतर खबर है। वैसे यात्री जिन्हें दिन भर patna में घूम घूम कर काम करना है और देर शाम फिर ट्रेन पकड़कर वापस लौटना है, वे इलेक्ट्रिक बाइक की सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। ऐसे यात्री तीन सौ रुपये का भुगतान कर इलेक्ट्रिक बाइक किराए पर लेकर खुद ही चलाते हुए शहर में घूम सकेंगे। बड़ी खबर, यूपी में योगी आदित्यनाथ की मुश्किल बढ़ाएंगे नीतीश कुमार, 200 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी। जी हां, अगले साल उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाला है। राजनीतिक पार्टियों ने चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही है। पहले संगठन और अब सहयोगियों से निपटना योगी के लिए बड़ी चुनौती होने जा रहा है। Bihar में बीजेपी के साथ मिलकर सरकार चलाने वाले नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू यूपी में 200 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव केसी त्यागी ने इसका ऐलान किया है। उन्होंने दावा किया है कि पहले बीजेपी से गठबंधन और सीट बंटवारे पर बातचीत की जाएगी। अगर मन मुताबिक सीटें नहीं मिली और बीजेपी जदयू में बात नहीं बने तो जेडीयू अकेले 200 सीटों पर चुनाव में उतरेगी।